इस बार जो वीडियो है वो अकाउंटिंग बेसिक से रिलेटेट है जिसमे में आप लोगों को सिखाऊंगा कि डबल एंट्री सिस्टम के इंदर ट्राजक्शन जो होती है वो किस तरह रिकॉर्ड की जाती है ठीक है सो यह question आपके सामने है मैं अगर question दिखा सकूँ आप सबको तो इस इस a question जिसके अंदर different transactions है हमारे पास जो debit and credit का system होता है वो debit and credit का system में हम इस तरह समझाते कि debit means something coming inside the business कोई चीज़ अगर business के अंदर आ रही हो तो उसको debit कहते है और कोई चीज़ business के बाहर जा रही हो तो इसको credit कहते है ठीक है तो मैं इसको एक एक करके transaction को सवाल transactions को solve करता रहूंगा one by one on this whiteboard तो आप लोग देखेगा details ठीक है so this is details this is debit debit and this is credit ठीक है नीचे मैंने dollar signs लगा दिए आप चाहें तो इसको एक columnar format में कर दें तो जादा बहतर रहेगा ठीक है तो मैं इसको columnar format में क करके हम एक transaction पढ़ना चुरू करते है फिर उस transaction को solve करते है ठीक है आपके पास है Matthew introduces 10,000 capital by check ठीक है Matthew ने क्या क्या capital introduce करवा किसके अंदर business के अंदर तो हमें हमेशा business की नजर से सोचना होता है तो business में अगर capital introduce करा तो क्या मतलब business में पैसा आ रहा है by check जहां भी check का word आएगा जहां भी check का word आएगा तो इसका मतलब क्या है हम bank लिखेंगे तो bank by check मतलब bank किस के bank में पैसा आ रहा है business के बैंक में business के पास पैसा आ रहा है कैसे bank के थूँ कि check का word यूज हुआ यहाँ पे तो क्या आ रहा है क्या जा रहा है सबसे पहले simply देखेंगे पैसा लिखेंगे तो प्युक् numa करेए लिखेंगे पैसा रहा है यूज है इस कोलम का रिमूब कर दते है क्योंकि यह एक्सिर में चाहता है कि हम स्रिफ नामों से श्या अंदर values नहीं लिखें तो पहली transaction के अंदर आपके क्या हो गया पहली transaction के अंदर आपके bank debit हो गया ठीक है तो यह पार्ट है मैंने यह बात बताई आपको और दुबार repeat करता हूं कि एक चीज़ अगर आपको पता चल जाया कि क्या debit हो रहा है तो दूसरी चीज़ automatically credit हो गया for every debit there is an equal and opposite credit and for every credit there is an equal and opposite debit ठीक हो गया तो अब आप देखेंगे यहाँ पे तो 10,000 के capital इंट्रूइस हुआ तो capital एक word है और bank एक word है तो bank में पैसा आ रहा है तो बचा गया capital capital आप कर देंगे credit sir हमें कैसे पता चलेगा कौन से दो words target करने है वो दो words आप सीखेंगे अलसर से asset, liabilities, capital, expenses and revenue इन पांचों कैटेगरी नदर से कोई एक कैटेगरी का word आपको उसमें नदर आगा जैसे assets के अंदर bank था तो मैंने उस line में से bank choose किया दूसरा मुझे capital नदर आया अलसर में से तो मैंने कहा कि capital credit कर दिया और bank debit क्योंकि bank में पैसा आ रहा था business के, ठीक हो गया आगे move करते है, Matthew buys supplies worth 4000 and pays by check, ठीक है एक rule में और समझा दूँ, जब कभी भी goods को खरीदा जाता है तो वहां लिखते हैं purchases, और जब कभी बेचा जाता है तो वहां लिखते हैं sales, अब पढ़ते को, Matthew buys supplies worth 4000 and pays by check, pays by check, चेक का मतलब क्या बैंक, तो बैंक क्या हो रहा है, इसमें कम हो रहा है, pays by check का मतलब बैंक से पैसा जा रहा है, किसकी बैंक से पैसा जा रहा है, business की बैंक से, तो automatically bank तो credit हो गया, ये बात तो मुझे समझा गए अभी तक, अब देखते हैं क्या मैंने goods क खरीदे के बेचे, Matthew buys supplies, buys covered use हो तो इसका ममलब खरीदे, और जब कभी भी हम goods करीदे तो क्या होता है, वो purchases, तो मैंने यहां लिख दिया, automatically purchases, ठीक हो गया जी, आगे चलते है, Matthew buys a delivery van for 2000 and pays by check, pays by check, दुबारा bank decrease हो रहा है, आपके business का, तो आप क्या करेंगे, इस transaction को C में, delivery van, Matthew buys delivery van, Sir, आप इसमें purchases क्यों नहीं लिख रहे है, क्योंकि आपने तो कहा था goods, तो बेटा, यहां पर goods का word use नहीं हुआ, यहां पर delivery van का word use होगा, जहां जहां goods का word use होगा, और खरीदे होंगे तो purchases और goods sold होंगे, तो sales, ठीक हो गया, Matthew buys 1000 of purchases on credit, तो Matthew ने क्या क्या तो purchases की हैं, तो goods हमारे पास आ रहे हैं, तो goods आते हैं, तो purchases debit, ठीक हो गया, और उसने on credit किया, on credit means suppliers को pay करना है, हम अपने suppliers को accounting की language में कहते हैं, accounts payable, Sir, मुझे पता चल गया था कि purchases हो रही हैं, खरीद रहे हैं, तो purchases means goods आ रहे हैं, जब goods आते हैं, तो क्या लिखते हैं, purchases, ब by default दूसरी side क्या हो गई, credit हो गई, बस एक side का तायून आपने करना है, एक side आपने decide करना है, other side खुद बुकुत solve हो जाएगे आपके लिए, Matthew sells goods for 1500 and receives a check of that amount, ठीक है, Matthew के पास पैसे आ गए, bank के अंदर by check, check का मतलब क्या bank, तो bank में पैसे आ रहे हैं, लेकिन आपने goods बेचे bank में पैसे आ रहे हैं तो debit, ठीक हो गया, आगे बढ़ते हैं, इसके बाद दनविया, Matthew sells all his remaining goods for 5000 on credit, Matthew ने क्या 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 है, दुबारा goods बेच दिये, तो goods business से बाहर जा रहे हैं, जब भी कोई चीज बाहर जाती है business से तो credit side, sales, अब क्या हुआ, on credit, on credit का मतलब है, जिन लोग को हमें पैसे pay करने होते हैं, वो हमारे supplier होते हैं, supplier को क्या कहते है, accounting term है, accounts payable, जिन लोगों से पैसे receive करने होते हैं, उनको हम अपनी accounting language में कहते है, accounts receivable, ठीक हो गया, तो जब sales credit हो गया, मुझे confirm दा है, sales credit होगा, तो बचा accounts receivable, जो कि आपका debit होगा, ठीक हो गया, अब next transaction प pays 800 to his supplier by check, again note कीजएगा, कि by check का मतलब है, आपका bank decrease हो रहा है, तो bank जब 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 पैसे यार होते है, bank से तो credit होता है, और क्या हो रहा है, यहाँ पे, pays 800 to his supplier, तो किसको pay किया, accounts payable को, supplier को, supplier बोलें, accounts payable बोलें, तो बचा debit side, पैसे जा रहे थे, तो bank credit, accounts payable बच गया थ कि इस transaction में थी ही नहीं, ठीक हो गया, आप आगे बढ़ते है, Matthew pays rent of 200 by check, Matthew ने क्या किया, rent pay किया 200 by check, तो क्या हुआ, bank से फिर पैसे जा रहे हैं, दुबारा तो bank को कर दें credit, और क्या पे किया था, rent, तो rent हो गया, debit automatically, last transaction आपकी है, Matthew draws 100 for living expenses from the business bank account, Matthew ने क्या किया, बिजनस का bank bank account था ना, उसमें से पैसे निकाल के अपनी जेब में डाल लिए, इसको बोलते है, drawings, यह term आप बात में सीखेंगे, next video के अंतर, इंशाला, अभी के लिए यह है, Matthew के bank से पैसे निकल रहे है, Matthew जब अपने business के bank में पैसे डालेगा, तो क्या होगा, debit होगा, और Matthew जब business के bank से उन्होंने पैसे निकाले तो अब तो उसी के bank account में तो आपने यह credit क्यों किया है, यह credit करने का मकसद यह है, कि आपके business के bank account से निकल चुके है, पैसे किसके account में जा चुके है, owner के account में, तो owner और आपका business दो अलग-अलग चीज़े हैं, यह बात हमेशा यादर कियागा, इस कि business से तो पैसा जा रहा है, वो अपने personal expenses pay करेगा तो loss है, loss है और बिजनस पैसे निकाल रहा है तो bank account खाली जब buze假 कोई चीज बिजनस से निकलती है, तो कर दिया तो बचा drawings, drawings covered यहां वहां use होता है जहां पर owner अपने personal use के लिए पैसे withdraw करता है from bank, ठीक हो गया, so I hope you like this video, पसंद आया तो like कर दीजेगा और नीचे को question दो comment करके पूछ लिजेगा, and inshallah we'll meet in the next video, तब तक के लिए Allah आपिस.